दोस्तो आईपियल साल 2022 के मेग उक्षन को होने में अब करीबन एक महिना और बचा ऐसे में हम सभी को आईपियल की टीमों के तरफ से लगातार अपडेट्स मिल रही हैं जहाँ पर आप लोग किर्केट फुटबॉल और 160 प्लस गेम स्केल कर लाख और करोड़े रुपे जी सकते हो 85 से ज़्यादा ब्रांचिस पर उप्रेट होती है और इस पर आपको 24-7 विज्ड्रॉ को आप्षन भी मिलता है कुछ दिन पहले रिपोर्ट आये थी हम सभी को 12 और 13 फरवरी को बैंगलोरू में मेगा उक्षन देखने को मिलने वाला है और मेगा उक्षन से पहले हम सभी को पता है प्लेयर्स ड्राफ्ट का प्रॉसेस होने वाला है जिसमें लखनो और आमदाबाद जो की दो नई टीमें आई हैं आई प्ल में वो अपने तीन-तीन खिलाडियों को पिक करेगी और रिसेंटली उन तीन खिलाडियों के नाम सामने आए जिनको आमदाबाद के टीम से खेलते वे नज़र आने वाले हैं आई प्ल 2022 में और आज की बड़ी खबर लखनो की टीम से जुड़ी है लखनो की टीम भी दोस्तों जिन तीन खिलाड़यों को पिक करने वाली है स्पेशल पिक में उन तीनों के नाम सामने आ चुकी हैं पहला नाम तो हम सभी को पता है केल राहुल का है जो की लखनो की टीम के कप्तान भी रहने वाले हैं साल 2022 में राहुल के अलावा लखनों की टीम ने कगी सो रबाडा और युजविंदर चहल को कॉंटेट किया जिया दोस्तों हम सभी को चहल और कगी सो रबाडा लखनों की टीम में नजर आ सकते हैं यानि कि केल 2022 के टाइटल स्पॉंसर को लेकर IPL 2021 में हम सभी ने देखा Vivo IPL 2021 का टाइटल स्पॉंसर था तो हम दो साल पहले की बात कर रहा यानि कि IPL 2020 की तो वहाँ पर हमने Dream 11 को IPL का स्पॉंसर देखा था लेकिन दोस्तों आज जो breaking news निकल कर आ रही है वो आ रही है IPL 2022 में हम सभी को आईपल का टाइटल स्पॉंसर विवो नहीं बलकि टाटा दिखेगा जी हाँ दोस्तों टाटा रिप्लेस करने वारा है विवो को और हम सभी को आप टाटा IPL 2022 देखने को मिलेगा और ये जो रिपोर्ट है ये करिक बस की तरफ से निकल कर आ रहे है करिक बस ने इस रिपोर्ट पर मोहर लगा दी है यानि कि ये almost confirm है तो आप सभी लोग को दोस्तों कैसा लगा IPL का नया स्पॉंसर आप लोग कोमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसे ही IPL 2022 की latest update पाने के लिए चनल को सब्सक्राइब करेंगा साथ में उस notification bell को दबाएं जिससे कि आप सभी को मेरी वीडियोज की notification सबसे पहले मिलेगी